अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रुकैया, आप देख रहे हैं pyariruqayakakitchen। आज एक और बहुत ही सीक्रेट, बहुत ही ज़बरदस्त बेकिंग के हवाले से आपको recipe शेयर कर रही हूँ, chocolate ganache, जिसको आप बहुत सारी चीज़ों में, मतलब जो मेरी मोस्ट फेवरेट है, जो मेरे कस्टमर की मोस्ट फेवरेट है, मैं ब्राउनी में इसको सोक करने के लिए यूज़ करती हूँ, हर तरह का डिज़र्ट बनाने के लिए इसको यूज़ करती हूँ। इतनी आसान है बनाना, मेजरमेंट का ध्यान रखेंगे आप। सिर्फ मैंने वीडियो को स्लो इसलिए किया है, आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना स्मूथ है। और सिर्फ और सिर्फ हमने यहाँ पर टू टेबल स्पून मैदा यूज़ किया है जो उसकी थिकनेस देने के लिए। और आप यकीन करें, ट्रस्ट करें, इसका कलर, इसका टेक्सचर और इसका खाने में बहुत यमी, माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह इतनी सुपर हिट ये recipe है। आप लोगों ने इसको ऊपर से जितनी भी चीज़ों को पोर करना होता है ना, कुछ भी ड्रिजल करना होता है, पोर करना होता है, आप लोगों ने गनाश जो है ना ये बनानी है। फज केक बनाए आप लोग, उसके अंदर सोकिंग के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। पानी के अंदर इसको टू टेबल स्पून डाला और आप वैसे हर तरह के डिज़र्ट में यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़ेदार ये बनती है। यहाँ तक कि इसको अगर आप लोग ब्रेड पर लगा कर खाएंगे, ये बंस को कटिंग करके उसके अंदर Chocolate Spread करके इसको खाएंगे, लिटरली यकीन करें बहुत मज़ेदार लगती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने सॉस पैन ले लिया है, उसके अंदर मैंने ऐड कर दिया three table spoon cocoa powder. और यहाँ पर अगर आपके पास लाइट Cocoa Powder है तो आपने फोर टेबल स्पून यूज़ करना है, और अगर डार्क Cocoa Powder है तो आपने थ्री टेबल स्पून यूज़ करना है। उसके साथ मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ फाइव टेबल स्पून शुगर, दानेदार चीनी, मेजरिंग वाले आप स्पून ले सकते हैं, वो मैंने ऐड कर दिया। और उसके बाद जो है ना मैं आपको बताऊं कि हमने जो फ्लेम है ना वो बिल्कुल दम वाली आंच रखी है। यहाँ पर एक बता दूं आपको, जितना स्लो कुक करेंगे आप इसको, इसका टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा, वरना ये जल जाएगी, इसमें कड़वाहट आ जाएगी। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने अभी फ्लेम इसका जो है ना बहुत दम वाली आंच रखी हुई है। साथ ही मैं इसके अंदर पानी ऐड कर दूंगी। तो यहाँ मैं टू एंड हाफ कप जो है ना मेजरिंग वाले कप्स होते हैं वो मैंने पानी का ऐड कर दिया, ठीक है। अगर आपको पानी ज़्यादा लगे तो टू कप्स तक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हमने अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेना है, ठीक है। टू एंड हाफ कप ही मैंने इसके अंदर पानी ऐड किया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और अब इसको स्लो कुक करना शुरू कर देंगे, ठीक है। अब ये स्लो कुक हो रहा है, इसके अंदर फ्यू ड्रॉप्स मैं ऐड कर दूंगी यहाँ पर वनीला एसेंस के। Recipe को इसी तरीके से आपने फॉलो करना है, recipe में चेंजिंग नहीं करनी है। एक बार आपने इसी मेथड के साथ बना के देखना है और मुझे ढेर सारी दुआएं देनी है। तो यहाँ पर जो है ना मैं इसको स्लो कुक कर लेती हूँ और जब इसको देखें मिक्स करते जाएंगे ना, इसके अंदर ऑटोमेटिकली खुद ही शाइन आ जाएगी। लेकिन शाइन के लिए भी मैं एक टिप आपको आगे साथ शेयर कर दूंगी आगे चलकर। तो यहाँ पर जो है ना मैंने अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ, जब ये अच्छी तरह से कुक हो जाएगा आपने चम्मच चलाते जाना है। ऐसा नहीं है कि आपने चम्मच रखा और फ्लेम तेज़ कर दिया, इसके बाद इसके अंदर आ जाती है कड़वाहट, तो आपने ये काम नहीं करना।
यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ क्रीम। आप टेट्रा पैक की कोई भी क्रीम ले सकते हैं एक पैकेट, अगर वो नहीं लेना तो आप विप क्रीम विप क्रीम जो होती है ना उसको जो है ना अनविप में ही, मतलब विप नहीं करना आपने, ठीक है। व्हिपिंग क्रीम कोई सी भी ले सकते हैं, वन कप आप वो भी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर और इसको मिक्स कर देना है। जब ये ऐड करेंगे ना तो उसके बाद आपको लगेगी ये जो गनाश है ना ये फटी फटी सी हो गई है, लेकिन कोई मसला नहीं है, बिल्कुल परेशान नहीं होना। विद इन टू से थ्री मिनट ना ये खुद ही सेट हो जाती है, ठीक है। और इसे टेन टू ट्वेल्व मिनट लगते हैं पकने लगे, इससे भी थोड़ा सा एक दो मिनट ज़्यादा लग सकता है, इससे कम भी लग सकता है एक दो मिनट, लेकिन इससे जल्दी में नहीं होगा, जल्दबाजी में आपने नहीं करना। उसके बाद मैंने डार्क चॉकलेट यूज़ किया यहाँ पर, वो लिए hundred gram. Dark chocolate use करना चाहें वो यूज़ कर लेती हूँ, नहीं तो डेयरी मिल्क जो होती है ना चॉकलेट्स आती हैं, मैं वो भी यूज़ कर लेती हूँ, जो मिल जाए वो दो तीन पैकेट डाले वो कर लिए। उसके बाद मैं यहाँ पर टू टेबल स्पून मैदा ऐड कर रही हूँ और साथ में वन पिंच सॉल्ट ऐड कर रही हूँ, ठीक है। और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना, बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है, मैदा अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। अगर आपने सही से मिक्स नहीं ना किया तो वो लम्स पड़ जाएंगे। और आप यकीन करें, मैं इसको थिकनेस आपको स्टार्ट में भी दिखाई है, अभी मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से इसकी मज़ेदार सी इसका टेक्सचर आता है। तो यहाँ पर जो है ना अच्छे तरीके से मिक्स करता जाना है, अगर लम्स आ गया तो बड़ी परेशानी होगी। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से आपने मिक्स करते जाना है और इसे कुक करते जाना है, ठीक है। और फ्लेम आपने तेज़ करने की कोशिश नहीं करनी, एक बार मैंने फ्लेम थोड़ा सा तेज़ किया था तो वो जो था हो गया था ख़राब। अगर आपने शाइन देनी है तो आप हाफ टी स्पून बटर ऐड कर सकते हैं, सॉल्टेड कर लो, अनसॉल्टेड कर लो, कोई सा भी कर लो। उसके बाद मेन बात, जब आपने इसे किसी भी बाउल में निकालना है तो आपने छन्नी से छान के निकालना है, ठीक है, वैसे इसको यूज़ नहीं करना। उसके बाद ये ये टेक्सचर है माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह कितना ज़बरदस्त टेक्सचर है। आप लोग देख सकते हैं कि इसकी थिकनेस और शाइन, जबकि मैंने इसके अंदर बटर ऐड नहीं किया फिर भी कितनी प्यारी शाइन आई है। I hope ये छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए बेकिंग लाइफ में बहुत ज़्यादा आप लोगों के काम आएगी। मिलते हैं एक न्यू recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।